अब हमें किसी बड़े से बड़े खूबसूरत और महंगे पौधों को ग्रो करने के लिए प्लांट परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये पौधे ओनली एक सिंगल लीफ से ग्रो हो जाते हैं और काफ़ी खूबसूरत से प्लांट बन जाते हैं। तो hello friends, once again welcome back to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ ऐसे ही महंगे और खूबसूरत पौधों के नाम शेयर करूंगी, जिन्हें हम इस टाइम अगस्त और सितंबर में ओनली एक सिंगल लीफ से इन पौधों को फ्री में घर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में जान लेते हैं कि कौन-कौन से ये प्लांट हैं। तो वीडियो देखते देखते अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो सबसे पहला जो हमारा पौधा है ये है कलरफुल लीव्स वाला एक इंडोर प्लांट्स जिसे क्रोटन कहते हैं। क्रोटन के काफ़ी सुंदर सुंदर वैरायटी होते हैं फ्रेंड्स, और ये जो पौधा आप सामने देख रहे हैं इस पौधे को हम ओनली एक सिंगल लीफ से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए सामने आपके रिजल्ट हैं। इस क्रोटन की एक सिंगल लीव्स को मैंने पानी में रखा था और कितना अच्छा इसका रूट्स ग्रो हो गया आप देख सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं कि इस पौधे को हम कैसे सिंगल लीफ से ग्रो कर सकते हैं। ये जो क्रोटन है फ्रेंड्स, क्रोटन की काफ़ी सुंदर सुंदर वैरायटी होती है। तो किसी भी लीव्स को हमें लेना है जो लीव्स काफ़ी हेल्दी होनी चाहिए और थोड़ी सी पुरानी हो, एकदम नई जो लीव्स ग्रो हो रही है ऊपर की वो ना ले। जैसे ये देखिए इस लीव्स को मैं लेती हूँ, हल्की सी हम अगर इसे दबाते हैं, प्रेस करते हैं तो इनकी लीव्स यहाँ से निकल जाता है। निकलने के बाद ये देखिए हल्का सा पानी जैसे निकलता है। तो इनको अच्छी तरह ड्राई करके, ये जैसे मैं ड्राई कर रही हूँ, ये ड्राई करने के बाद फ्रेंड्स हमें इसे लगाना है। इसके लिए हमें एक छोटा सा डिस्पोजल या कांच के ग्लास या कोई डब्बा आप ले सकते हैं। डिस्पोजल में आप सादा पीने का पानी रख सकते हैं। पानी का लेवल सेम होना चाहिए जब तक रूट्स ग्रो ना हो, और इसे रख के एकदम शीट वाली एरिया में रखना है। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स वन मंथ कंप्लीट हो गया है। मैंने इन सिंगल लीव्स को रखा था। कुछ तो फ्रेंड्स अभी फिफ्टीन डेज़ हो रहे हैं जिसके रूट्स ग्रो नहीं हुए, और इसकी रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से डेवलप हो गया। आप देख सकते हैं इस सिंगल लीव्स में फ्रेंड्स मेन रूट्स के साथ कितने सारे एक्स्ट्रा रूट्स भी ग्रो हो गए। तो मतलब ये पौधा एक बेबी प्लांट तैयार करने के लिए एकदम रेडी है। अब इसे सॉइल में अगर हम लगा देंगे तो कुछ ही महीनों में ये एक ऐसा ही बड़ा पौधा तैयार कर देगा। इसके बाद जो हमारा पौधा है फ्रेंड्स है ये देखिए ट्रंगल हार्ट। ट्रंगल हार्ट की सिंगल लीव्स को फ्रेंड्स मैंने आज से ट्वेंटी या फिफ्टीन डेज़ पहले यहाँ पर रख दिया था और कितना अच्छा बेबी प्लांट ग्रो हो गया है ये देख सकते हैं। कितना अच्छा, और कम से कम दो इंच का ये पौधा हो गया है ओनली एक सिंगल लीफ से। तो चलिए हम बताते हैं कि इस पौधे को हम एकदम सरल तरीके से कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो ये जो हैंगिंग बास्केट है फ्रेंड्स है, यहाँ से मैं दो तीन इनके सिंगल लीव्स को ले लेती हूँ।
लीव्स का जो लेना है फ्रेंड्स आपको एकदम फ्रेश होना चाहिए और हल्की सी पिंच करके आप थोड़ी सी ये देखिए यहाँ से इतना सा लीव्स का पार्ट छोड़ देना और उसे मिट्टी में हल्के हाथ से दबा देना है। एकदम अंदर की तरफ नहीं दबाना, ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना, नहीं तो हमारे जो लीव्स होते हैं फ्रेंड्स वो बहुत जल्दी से डैमेज हो जाता है। तो ये देखिए मैंने छोटे से रसमलाई के डब्बे में ये कुछ लीव्स को रख दिया है। तो कुछ ही महीनों के बाद फ्रेंड्स मेरे पास ऐसे ही इन सिंगल सिंगल लीव्स से पौधे तैयार हो जाएंगे। तो कितना इजी है फ्रेंड्स इन पौधों को ग्रो करना। आगे जो एक हमारा फ्लावर प्लांट है फ्रेंड्स, इसे क्लैंचो कहते हैं। क्लैंचो विंटर का काफ़ी हार्डी और हैवी फ्लावरिंग करने वाला और वन से टू मंथ तक फ्लावर खिले रहते हैं इसी एक पौधे में। तो इस पौधे की तैयारी हमें इसी टाइम से कर लेना चाहिए। ओनली एक सिंगल लीफ से हम इस पौधे को तैयार कर सकते हैं घर में। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये ओनली टेन डेज़ का रिज़ल्ट है जो मैंने इनके सिंगल लीव्स को ग्रो किया। आपके साथ वीडियो भी मैंने शेयर किया था कि इनकी कटिंग से कैसे लगानी है और कुछ लीव्स मेरे एक्स्ट्रा रिमूव करने के बाद बच गया था, तो मैंने वीडियो में शेयर किया था कि इनको मैं सिंगल लीव से प्लांट ग्रो करूँगी। तो आप वीडियो चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स, ज़्यादा दिन की वीडियो नहीं है और प्रूफ है, विद प्रूफ। ये देख सकते हैं आप कि कितने सारे इनके बेबी प्लांट ग्रो हो रहे हैं। तो मैं अगर इसी एक एक सिंगल लीव्स को अच्छी तरह एक भुरभुरी सॉइल तैयार करके उसके ऊपर रख दूँगी तो ये वन मंथ में एक बहुत अच्छा सा एक प्लांट तैयार हो जाएगा। और ये जो पौधे होते हैं फ्रेंड्स, विंटर सीजन में हमें टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड रुपीज़ का एक छोटा सा प्लांट मिलता है, क्योंकि इन पौधों की ज़्यादा हाइट नहीं होती है, पाँच से छः इंच तक के पौधे होते हैं। तो देखिए लगाने का एकदम जो इजी तरीका है, ऐसे हम थोड़ा सा पिंच करके इनके सिंगल लीव्स को निकाल लेंगे। इसी लीव्स को अगर हम एकदम भुरभुरी सॉइल के ऊपर हल्की हाथ से थोड़ा सा दबा के लगा दें तो कुछ ही महीनों में फ्रेंड्स हमारा जो प्लांट है वो काफ़ी बड़ा हमें मिल जाएगा। ये अभी विंटर आने में वन मंथ बाकी है फ्रेंड्स, तो अब वन मंथ में ढेरों सारे पौधे ओनली एक ही सिंगल सिंगल लीफ से ग्रो कर सकते हैं। तो रिज़ल्ट आपके सामने है फ्रेंड्स, कुछ पैसे आप बचा सकते हैं। आगे जो हमारा ये पौधा है विंटर सीजन में काफ़ी महंगी प्राइस में ये पौधा हमें नर्सरी में मिलता है, इसे सेकुलेंट्स कहते हैं। ये देखिए एक इनके सिंगल लिप्स को हमें ऐसे लेना है और किसी भी सॉइल के ऊपर अगर हम रख दें तो वन मंथ या फिफ्टीन डेज में ऐसा एक छोटा सा बेबी प्लांट तैयार हो जाता है। और कितना खूबसूरत सा ये बेबी प्लांट तैयार किया है और रूट्स आप देख सकते हैं कितने हेल्दी है।
तो ये सारे पौधे फ्रेंड्स मैंने परचेज़ नहीं किया है, ऐसे ही सिंगल लीव्स लगा लगा के मैंने ढेरों सारे प्लांट्स तैयार किए। और जैसे कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास सेकुलेंट्स के अनगिनत पौधे हैं और अनगिनत कलेक्शन है। तो मैं ज़्यादा कम पौधे खरीदती हूँ, सिंगल लीव्स लेके आती हूँ, उन्हीं से सारे पौधे तैयार करती हूँ। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि इस पौधे को हम मैं कैसे तैयार करती हूँ तो वीडियो आपको बहुत सारी मिल जाएगी मेरे चैनल पे, तो थोड़े से कष्ट करके आप देख सकते हैं। आगे जो हमारा पौधा है घर में रखना काफ़ी शुभ माना जाता है। पानी में, सॉइल में इस पौधे को ग्रो कर सकते हैं। इसी एक पौधे को हम ओनली एक सिंगल लीफ से भी ग्रो कर सकते हैं। इसे पोथोस कहते हैं। पोथोस की काफ़ी सुंदर सुंदर वैरायटी होती है फ्रेंड्स। ये देखिए वन मंथ पहले मैंने पानी में इन सिंगल लीव्स को ग्रो किया है और कितने हेल्दी इनके रूट्स ग्रो हो गए, कितने बड़े बड़े इनके रूट्स जा रहे हैं फ्रेंड्स। अब इसको ओनली सॉइल की ज़रूरत है। सॉइल में अगर हम लगा के रखेंगे तो 15 या 20 डेज़ में इसके बेबी प्लांट इसके रूट्स के पास से ग्रो हो जाएंगे। अगला जो हमारा पौधा है काफ़ी महंगी प्राइस में इनकी ड्रॉप वैरायटी मिलती है। इसे संचवेरिया कहते हैं। 200 या 250 रुपीज़ में इसका एक पौधा मिलता है। तो इसी एक पौधे को फ्रेंड्स हम फ्री में ओनली एक सिंगल लीफ से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए मैंने वन मंथ अभी कंप्लीट से थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, अंदाज़ा नहीं है मुझे सही तरह। और इसके देखिए बेबी प्लांट है। इसी मानसून में फ्रेंड्स लास्ट मंथ में ये पौधा इतना तेज़ी से बढ़ा है बारिश की पानी में कि मैं अंदाज़ा नहीं लगा सकती हूँ। और इतने महंगे पौधे को मैंने फ्रेंड्स है एक सिंगल लीव्स मैंने ले लिया था इसी में से। और देखिए काफ़ी सुंदर मेरा ये पौधा तैयार हो गया। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, पैसे भी मेरे बच गए फ्रेंड्स है और किसी से मांगने की ज़रूरत भी नहीं हुई। अगला जो हमारा एक पौधा है इसे क्रैसुला ओवेटा कहते हैं। इसे एक लक्ष्मी प्लांट भी कहते हैं। घर में रखना इसे बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। और इसकी जो प्राइस होती है फ्रेंड्स वो 200 से लेके 500 रुपीज़ के बीच में ये पौधा मिलता है। तो इस महंगे पौधे को फ्रेंड्स हम ओनली सिंगल लीफ से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये टू मंथ पहले मैंने इन पौधों को ग्रो किया था और ये देखिए छोटा इनकी बेबी प्लांट ग्रो हो रहा है। इस टाइम इनकी ग्रोथ कम होती है फ्रेंड्स मानसून में, उसके अकॉर्डिंग इस पौधे ने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। अगर मैं विंटर में इनके सिंगल लीव्स को ग्रो करूँगी तो हमें 15 डेज़ या वन मंथ में काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। उसके अकॉर्डिंग बेमौसम इन पौधों ने बहुत अच्छा साथ दिया है। अगला जो हमारा पौधा है इसे पेपरोमिया कहते हैं। काफ़ी सुंदर सर्कल में बना हुआ और डार्क ग्रीन कलर का इसका प्लांट होता है। और ये देखिए मैंने सॉइल में इसको ग्रो किया है और ये पौधा है। यहीं से मैंने एक सिंगल लीव्स को ये छोटा सा एक बोतल है उसमें रख दिया था और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला है। बहुत जल्दी इसका रिज़ल्ट मिलता है, इसके प्लांट ग्रो होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है।
अगला जो हमारा पौधा है इसे पत्थर चट्टा कहते हैं। पत्थर चट्टा ये देखिए सिंगल सिंगल लीव्स इसी पॉट में गिर रखा था और कितना अच्छा, कितने हेल्दी प्लांट ग्रो हो गए फ्रेंड्स। ये देखिए मुझे कटिंग से लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, ओनली एक एक सिंगल लीव से मेरे पौधे को ग्रो किया है। इनके ये देखिए पौधे के साइड में जो ये डिज़ाइन से बने होते हैं फ्रेंड्स, यहीं से इनके छोटे छोटे से बेबी प्लांट ग्रो हो जाते हैं। काफ़ी फास्ट ग्रोइंग ये प्लांट है, बहुत जल्दी से इनके बेबी प्लांट ग्रो हो जाते हैं। अगला जो ये खूबसूरत सा लीव्स वाला पौधा है इसे क्लैंचो मरियाना कहते हैं। ये भी सिंगल लीफ से ग्रो हो जाता है, बहुत जल्दी इनकी ग्रोथ होती है फ्रेंड्स। तो एक बार इन पौधों को आप सिंगल लीफ से ग्रो ज़रूर करें। कुछ पैसे बचने के साथ साथ फ्रेंड्स हमें नए एक्सपेरिमेंट भी मिलता है कि पौधे को हम कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो एकदम हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने वाले ये पौधे थे फ्रेंड्स, और मैंने साथ ही साथ आपके साथ रिजल्ट भी शेयर किया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, हैप्पी गार्डनिंग, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।